अब जब हम पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन को प्रिंट करने की बात करते हैं तो उसमें प्रिंटिंग के हवाले से हमारे पास जो फाइल में जाके कमांड मिलती है वो मिलती है प्रिंट की। अब ये जो प्रिंट की कमांड है इसमें यहाँ पे कॉपीज़ का जिक्र है, प्रिंट का एग्जीक्यूशन बटन यहाँ पे दिया गया है, प्रिंटर का सिलेक्शन यहाँ से करेंगे, स्लाइड्स का सिलेक्शन यहाँ से करेंगे, आइदर कलर में करनी है नहीं करनी वो यहाँ से करेंगे। ये सारे ऑप्शंस को हम समझते हैं कि किस तरह से हम कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपने स्लाइड को प्रिंट करना है तो पहला जो मोड है इसका वो है ये जो सिंपल आ रहा है, वन पेज वन स्लाइड। यानी कि अभी हमारे पास टोटल स्लाइड जो है वो इलेवन है और अगर हम प्रिंट की कमांड देंगे यहाँ से तो एक पेज पर एक स्लाइड प्रिंट होगी, तो टोटल पेपर जो है वो इलेवन कंज्यूम होंगे। सिमिलरली अगर हम इस चीज़ को थोड़ा सा इकोनॉमिकल कर लें तो यहाँ पे क्लिक करके सॉरी यहाँ पर क्लिक करके और यहाँ से हम ले सकते हैं टू पेज पर स्लाइड। तो अब एक पेज पर दो स्लाइड प्रिंट होगी, लेकिन इसके साथ साथ उसका साइज भी डिक्रीज होता चला जाएगा। फिर ये ऑप्शन है थ्री स्लाइड पर पेज, इसमें ये बड़ा ऑप्शन ज़बरदस्त है, इसमें स्लाइड तीन एक साथ आएगी एक पेज के ऊपर, साथ में कुछ लाइंस भी ड्रॉ हो जाएंगी। आ, इसका इस्तेमाल मिसाल के तौर पे आपने कोई ऑडियंस में से किसी से, यूज़र से कोई इनपुट लेना है, फीडबैक लेना है, तो भाई यहाँ पर जो भी आपने उसको क्वेश्चन दिया, फोटो दिया, प्रोडक्ट दिया, सर्विस दिया, उसके बारे में रिव्यू आप यहाँ ले सकते हैं, वो लिख के दे सकता है। इसको एक दूसरे तरीके से भी ले सकते हैं, यहाँ एक क्वेश्चन दे दिया उसका आंसर दे दे वो, ठीक है। तो फीडबैक, क्वेश्चन का आंसर वगैरह ये सब चीज़ें एक ही में आती हैं। तो इसको इस तरह भी प्रिंट किया जा सकता है कि तीन स्लाइड पर, यानी कि कोई प्रेजेंटेशन हमने डिलीवर करी और उसके बाद हमने कहा कि भाई आप अपना अपना फीडबैक दे दें इसके ऊपर, तो फीडबैक इस तरह से वो दे सकते हैं। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर आगे चलते हैं तो ये तीन तीन स्लाइड्स करके प्रिंट करेगा। फिर अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और सॉरी यहाँ पे क्लिक करते हैं तो चार स्लाइड्स भी ले सकते हैं एक साथ, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल भी कर सकते हैं, छः स्लाइड वर्टिकल भी प्रिंट कर सकते हैं और नाइन स्लाइड्स जो हैं वो इस तरह से भी प्रिंट कर सकते हैं। और यहाँ पे क्लिक करके फोर स्लाइड्स इस तरह से प्रिंट की जा सकती है, सिक्स स्लाइड्स वर्टिकल प्रिंट की जा सकती है, नाइन स्लाइड्स वर्टिकल प्रिंट की जा सकती है। यानी कि एक पेज के ऊपर ये इतनी स्लाइड्स को हम इजीली कर सकते हैं। अच्छा, अब उसके बाद आ, ये तो आपको समझ में आ गया कि भाई किस तरह से काम हो रहा होता है। तो अगर आपका जो सिलेक्शन जो भी आप रखेंगे उस हिसाब से ही प्रिंट करेगा। फिर हमारे पास आ रहा है नोट पेजेस। अब नोट्स पेजेस में क्या होता है, फॉर एग्जांपल स्लाइड ऊपर प्रिंट होगी और नीचे नोट्स प्रिंट होंगे। अब ये नीचे नोट्स बनाए होंगे तो प्रिंट होंगे। तो अब ये नोट्स कैसे बनाते हैं इसके ऊपर, देखिए नोट्स का ऑप्शन वैसे यहाँ पे दिया हुआ होता है नीचे की तरफ, ये यहाँ पे इस तरीके से आप इसको अप कर सकते हैं, या फिर आप व्यू में जाके यहाँ पर भी दिया हुआ होता है नोट्स का ऑप्शन, यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं, और या फिर आप जो है यहाँ से जाके नोट्स पेजेस पे क्लिक करके हर स्लाइड के बारे में यहाँ पे नोट्स लिख सकते हैं। नोट्स क्या मतलब है भाई, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आ, प्रेजेंटेशन का तो मतलब होता है कि आप क्रिस्प पॉइंट डिफाइन कर दें, लेकिन आप उसको साथ साथ ज़्यादा डिफाइन करना चाह रहे हैं तो आप नोट्स पेजेस का इस्तेमाल कर लें, स्लाइड ऊपर लगाएं और उसके बारे में डिस्क्रिप्टिव नोट जो है आप यहाँ पे टाइप कर दें। जैसे मैंने ये टाइप कर दिया डिस्क्रिप्टिव नोट, अब वो नोट इस स्लाइड के साथ एसोसिएट हो गया। नॉर्मल व्यू में तो आपको स्लाइड नजर आएगी और नोट्स व्यू में आपको वो नोट्स नीचे की तरफ नजर आ रहा होगा, और अगर आप नोट्स पेजेस पे क्लिक करेंगे तो आपको स्लाइड और नोट्स दोनों नजर आएंगे। अगर आप इस तरह से प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो फाइल में जाके यहाँ से क्लिक करें प्रिंट के ऊपर, और यहाँ से फिर आप उसका ऑप्शन अपना जो है सिलेक्शन चेंज करके नोट्स पेजेस पर रखेंगे, तो जिस स्लाइड के साथ आपने कुछ टेक्स्ट एसोसिएट किया होगा प्रिंट हो जाएगा। ठीक है, तो ये इसका एक और व्यू हो सकता है। फिर आते हैं आउटलाइन व्यू से। अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो स्लाइड प्रिंट हो रही है, और अगर हम यहाँ से क्लिक हटा के नोट्स पेजेस व्यू पे क्लिक करते हैं तो स्लाइड भी प्रिंट हो रही है, उसका टेक्स्ट भी प्रिंट हो रहा है। सिमिलरली अगर हम यहाँ पे क्लिक करके फुल पेज पे जाके अब हम जो है स्लाइड नहीं चाह रहे प्रिंट करना, हम सिर्फ चाह रहे हैं उसका कंटेंट प्रिंट करना चाह रहे हैं जो कि maybe in a text format like just a Word document की तरह, तो यहाँ पे क्लिक करा आप इसको आउटलाइन पे क्लिक कर सकते हैं। तो ये हर स्लाइड का एक नंबर लगाएगा और उसके अंदर मौजूद जो भी टेक्स्ट होगा, इमेज की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, टेक्स्ट में भी इन इमेज, लेकिन उसकी बात नहीं हो रही है, ये आपको सिर्फ रिप्रेजेंट करेगा यहाँ पर आपको क्या आ, जो उसका स्लाइड का टाइटल होगा और जो उसके अंदर कंटेंट लिखा होगा वो। अब यहाँ पे कंटेंट ये लिखा हुआ है तो ये दिखा रहा है, इनमें कोई कंटेंट नहीं है तो नहीं दिखा रहा। ठीक है, तो ये इस तरह से प्रिंट कर देगा। एक दूसरी स्लाइड के ऊपर हम देखते हैं कि उसके ऊपर थोड़ा सा और बेहतर तरीके से हमें आइडिया हो जाए। यहाँ पर देखिए मेरे पास एक और प्रेजेंटेशन है और इसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पर भी प्रेजेंटेशन स्लाइड्स पर और मुख्तलिफ चीज़ों पर बनी हुई है, लेकिन अगर जैसे ही मैं इसके फाइल में जाके प्रिंट पे क्लिक करता हूँ और जैसे ही मैं इसके यहाँ से ऑप्शन लेता हूँ आउटलाइन का, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कुछ भी नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि ये सारा इमेजेस पर काम हुआ हुआ है। देखिए these are all images not text. ठीक है, और इसको ओपन करते हैं, इस पर भी काफ़ी सारी स्लाइड्स पर काम हुआ हुआ है, और यहाँ से मैं फाइल में जाके इसको प्रिंट करता हूँ और यहाँ से लेता हूँ आउटलाइन। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे पहले पेज के अंदर, और देखिए बता रहा है कि भाई पहली स्लाइड में आपने ये कंटेंट लिखा हुआ है, दूसरी, तीसरी में, चौथी में, और जबकि पांचवी, छठी, सातवीं में नहीं है। इसका मतलब इमेजेस लगे हुए हैं, उसके ऊपर इलेवन पर दिया हुआ है आपने कंटेंट। इस तरह से जिस जिस पे आपने दिखा है वो सारा कंटेंट प्रिंट हो जाएगा। मतलब मैं इसके इमेज ग्राफिक्स फॉर्म में प्रिंट नहीं करना चाह रहा, इसको डॉक्यूमेंट फॉर्म में प्रिंट करना चाह रहा हूँ, तो इस तरह भी प्रिंट आउट लिया जा सकता है। तो ये तीन स्टाइल्स हैं इसको प्रिंट करने के, फुल पेज, नोट्स पेज और आउटलाइन। और फिर अगर आप इकोनॉमिकल होना चाह रहे हैं तो एक पेज पे कितनी स्लाइड्स को प्रिंट करना चाह रहे हैं वो आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। ओके, अब हम आते हैं इसके ऊपर कि भाई अब ये क्या ऑप्शन है? देखिए अभी हमारे पास थर्टी नाइन स्लाइड्स पे काम हो रहा है और मैं थर्टी स्लाइड पर मौजूद हूँ। यहाँ से अगर मैं स्लाइड नंबर फोर प्रिंट करना चाह रहा हूँ तो फोर सेलेक्ट करके यहाँ से प्रिंट की कमांड दे सकता हूँ। अगर मैं फोर टू फाइव प्रिंट करना चाह रहा हूँ तो फोर टू फाइव के लिए मैं फोर डैश फाइव लिख सकता हूँ। फोर टू टेन प्रिंट करना चाह रहा हूँ तो फोर डैश टेन प्रिंट कर सकता हूँ। टेन टू फिफ्टीन प्रिंट करना चाह रहा हूँ, इस तरह से कर सकता हूँ। अगर मैं थ्री, सिक्स और ट्वेंटी फाइव स्लाइड प्रिंट करना चाह रहा हूँ तो कॉमा के साथ उसको डिफाइन कर सकता हूँ और यहाँ से प्रिंट की कमांड को एग्जीक्यूट कर सकता हूँ, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा अगर आप यहाँ पे क्लिक करें print all slide, print current slide, जो स्लाइड मेरी मौजूद है उसको प्रिंट कर सकते हैं। कस्टम रेंज के अंदर जाके वही चीज़ जो मैंने भी आपको करके बताई वो डिफाइन कर सकते हैं। और प्रिंट ऑल स्लाइड पे तमाम स्लाइड वन से स्टार्ट होगा और जो लास्ट स्लाइड होगी उसको सबको प्रिंट करेगा। अच्छा, उसके बाद आते हैं कलर्स और ग्रे स्केल और प्योर व्हाइट में क्या फ़र्क है। इसके लिए हम चलते हैं ज़रा एक ऐसी स्लाइड के ऊपर जिसमें ये शेप्स लगे हुए हैं। ओके, अब जब मैं इस स्लाइड को कलर में प्रिंट करता हूँ तो मेरे पास एक कलर प्रिंटर का होना भी लाजमी है। ऐसा नहीं हो सकता कि आपने ड्राइंग तो कलर में बना रखी है और आपके पास कलर ब्लैक एंड व्हाइट है, और sorry printer black and white है, तो ब्लैक एंड व्हाइट तो ब्लैक एंड व्हाइट he print करेगा। हाँ, लेकिन इसमें कुछ हम एडजस्टमेंट कर सकते हैं। देखिए, अगर आपके पास प्रिंटर कलर है तो कलर में प्रिंट देंगे तो एज it is जैसे कलर्स आ रहे हैं वैसे ही प्रिंट करेगा। लेकिन प्रिंटर कलर नहीं है, प्रिंटर ब्लैक एंड व्हाइट है, प्रेजेंटेशन आपकी कलर है, तो उस सूरत में अगर आप प्रिंट करेंगे तो प्रिंटर ब्लैक एंड व्हाइट जो होता है वो तीन कलर का इस्तेमाल करेगा, मतलब दो कलर का, ग्रे और ब्लैक, और तीसरा कलर तो व्हाइट का पेज का होता ही है अमूमन, या भी जो भी पेज का कलर होगा उससे ये फिर कुछ बनाने की कोशिश करेगा और वो बड़ा बेकार सा हो जाता है। उससे बेहतर है कि जब आपकी प्रेजेंटेशन कलरफुल है और आपके पास प्रिंटर ब्लैक एंड व्हाइट है तो कलर में प्रिंट करने के बजाय यहाँ से दो चॉइस है, ग्रे स्केल या तो ऐसा प्रिंट कर लें, ठीक है, और या फिर आप इसको प्योर ब्लैक एंड व्हाइट कर लें। प्योर ब्लैक एंड व्हाइट में ये होगा जितने ग्राफिक्स होंगे, मैं इमेज की बात नहीं कर रहा हूँ, तस्वीर की बात नहीं कर रहा हूँ, ग्राफिक्स की बात कर रहा हूँ, शेप्स की बात कर रहा हूँ, स्मार्ट आर्ट की बात कर रहा हूँ, चार्ट्स की बात कर रहा हूँ, उन सब के आउटलाइंस बाकी बचेंगे और अंदर के जो कलर्स हैं वो गायब हो जाएंगे। इससे आपके कॉटरेज का कॉटरेज भी बच जाएगा, प्रिंटर का इंक भी ज़ाया नहीं होगी और कलर भी और ये आउटपुट भी बहुत बेहतर नजर आ रहा होगा एज कम्पेयर टू अगर आप इसको इस तरह से देखें और इस तरह से देखें तो उससे बेहतर आपको ये लगेगा ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटर के लिए। तो इस तरह से आप प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन हाँ, ये थ्योरी आपकी फ्लॉप हो जाएगी इमेज के ऊपर। जैसे कि अभी मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ, तो ये तस्वीर ये यहाँ लगी हुई है, तो तस्वीर तो ऐसे ही प्रिंट होगी, इस पर इम्पैक्ट नहीं आएगा, ठीक है ना। हाँ, इसको ग्रे स्केल करने की कोशिश करें तब भी कोई इम्पैक्ट नहीं आ रहा। कलर प्रिंट करें तो भाई जैसी कलर के साथ अगर है तो हो जाएगी, वरना वही ग्रे के साथ प्रिंट होगी, ठीक है। तो ये बात आपको समझ लेनी है कि कौन सी चीज़ किस तरह से प्रिंट हो रही है और ये कैसे काम किया जाएगा, ठीक है। तो प्रिंट देते वक्त यहाँ से आप उसको डिसाइड करेंगे। हाँ
प्रिंटर को कनेक्ट कैसे करेंगे लैपटॉप से?
बता दो, ठीक है। तो अब उसके बाद जो है यहाँ से चूज करेंगे हम अपना प्रिंटर। तो देखिए जो भी प्रिंटर आप अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करेंगे वो वहाँ पर अपना ड्राइवर डिस्प्ले करेगा। ड्राइवर क्या होता है? Kind of software, system software की कैटेगरी होती है जो आपके हार्डवेयर को फंक्शनल बनाता है और वो आपको अपना स्टेटस शो करेगा। इस टाइम मेरे कंप्यूटर में ये एक प्रिंटर इंस्टॉल्ड है, एक ही इंस्टॉल्ड है और दूसरा ये इंस्टॉल्ड है, लेकिन दोनों के नीचे क्या लिखा हुआ आ रहा है? ऑफलाइन लिखा हुआ आ रहा है। ये देखिए, इसका मतलब ये है कि ये दोनों प्रिंटर इंस्टॉल्ड है। इसका मतलब ये दोनों प्रिंटर का सॉफ्टवेयर यानी कि ड्राइवर मेरे लैपटॉप में इंस्टॉल्ड है, लेकिन ये ऑफलाइन दिखाने की वजह ये है कि ये फिजिकली अभी कनेक्टेड नहीं है और ऑन नहीं है। जब ये फिजिकली कनेक्टेड नहीं है और ऑन नहीं है तो यहाँ पे ये ऑफलाइन दिखा रहा है। ये ड्राइवर क्या काम करता है, ये मेरे इस लैपटॉप के हार्डवेयर को कनेक्ट करेगा प्रिंटर के हार्डवेयर के साथ, और जो भी मैं कमांड यहाँ से दूंगा प्रिंट की ये उस तक पहुंचाएगा। अगर ये आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल नहीं है जो प्रिंटर आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका, तो प्रॉब्लम ये होगा कि आप कुछ भी कर लें प्रिंट नहीं कर सकेंगे, ठीक है। ये इसका मामला है। तो आपने, अबे भाई क्लास तो कंप्लीट होने दे, क्या हो गया, आ रहा हूं ना उस चीज के ऊपर, ये कैसे करेंगे कैसे करेंगे। मेरा कहने का मकसद ये है कि ये प्रिंटर का जब ड्राइवर है इसको इंस्टॉल करने के लिए हम किस तरह से इस पे काम करेंगे। इसके लिए हमने आ, इस